नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है इलेक्टोरल बॉन्ड काफ़ी चर्चा में है अभी, और इलेक्टोरल बॉन्ड का second round of data SBI ने रिलीज किया है। तो हमने फर्स्ट राउंड की पहले ही बात कर ली थी, तो अभी हम सेकेंड राउंड का जो डेटा आया है उसको डिटेल में एनालाइज करते हैं और जो जो कमियां थी पहले राउंड में देखते हैं क्या सब कुछ एसबीआई ने दे दिया है या नहीं। तो अभी जैसा कि आप देख सकते हैं, electoral bonds data out with numbers, donors can be matched with parties. तो यही था पहले कि हम डोनर को पार्टी से मैच नहीं करा पा रहे थे, तो हमें ये पता नहीं चल रहा था कि किस डोनर ने किस पार्टी को कितना फंड दिया है। तो ये डिटेल अभी आ गया है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि अब तक क्या-क्या हुआ है, इवेंट्स कैसे सीक्वेंस क्या रहे हैं। तो आपको पता है electoral bonds 29 जनवरी 2018 को लाया गया था भारत सरकार द्वारा, और supreme court ने इलेक्टोरल बॉन्ड को असंवैधानिक घोषित कर दिया था 15 फरवरी 2024 को। फिर supreme court ने एसबीआई को एक डेडलाइन दिया था कि आप 6 मार्च तक सारा डेटा रिवील करिए और Election Commission of India को दे दीजिए। Election Commission of India ने 14 मार्च को 1 अप्रैल 2019 से 15 फरवरी 2019 तक के बीच का जो डेटा था वो Election Commission of India को सौंप दिया था और Election Commission of India ने उस डेटा को अपने website पर अपलोड किया था। अब आ, हमने आपको पिछले video में ये बताया था कि सारे electoral bonds का एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है जिसे यूनिक मैचिंग कोड भी कहते हैं, और उसी से सारे डोनर और पार्टी को हम आपस में मैच कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं जो पुराना डेटा था उस डेटा में जो अपलोड किया गया था दो पार्ट में किया गया था। पहला पार्ट था जिसमें आपको डेट ऑफ परचेज और परचेजर का नाम और कितने का बॉन्ड दिया गया है वो, यानी जैसे कि एग्जांपल के लिए ये पहला वाला जो मैंने हाईलाइट किया है 12 अप्रैल 2019 को एबीसी इंडिया लिमिटेड ने बॉन्ड खरीदा 1 लाख रुपए का। तो ये आपको पता चल गया कि इन्होंने इस दिन बॉन्ड खरीदा। और वहीं पे ये डेटा का जो दूसरा पार्ट था उस डेटा के दूसरे पार्ट में डेट ऑफ इनकैशमेंट आ रहा है, पार्टी का नाम आ रहा है और कितने का बॉन्ड पर इन्होंने रिडीम किया है वो आ रहा है। यानी 12 अप्रैल 2019 को ए आई ए डी एम के ने 10 लाख रुपए के बॉन्ड रिडीम किए।
बट अब आप पार्ट वन और पार्ट टू के डेटा से ये नहीं पता लगा सकते थे कि ये बॉन्ड जो इन्होंने रिडीम किया वो इनको किसने दिया था। तो यही जानकारी पहले वाले डेटा में मिसिंग था। तो अभी आप Election Commission of India की website पर जाएंगे तो उसमें इलेक्शन कमीशन ने दोबारा डेटा अपलोड किया है जो एसबीआई द्वारा मिला है उन्हें 21 मार्च को, और उस डेटा में सारी डिटेल है कि किसने रिडीम किया, किसने परचेज किया, किसका बॉन्ड था। इससे पहले कि हम आगे का डिस्कशन स्टार्ट करें, आप video को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपके लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाएगा, बट हमें बहुत मोटिवेशन मिलेगा और हम ऐसे कंटेंट आगे भी बनाते रहेंगे आपके लिए। तो अभी हम ये डेटा देख लेते हैं। इसमें क्या है, जैसे आप देख सकते हैं इसमें serial number, date of encashment, name of political party, account number of political party reveal नहीं किया गया है। और ये जो है प्रीफिक्स और बॉन्ड नंबर, यही है वो यूनिक मैचिंग कोड जो supreme court बार बार एसबीआई को बोल रहा था कि ये डेटा आप रिवील करिए, बट एसबीआई इसके लिए टाइम मांग रहा था। यही सबसे इम्पॉर्टेंट है इस डेटा का, पहले और इस वाले डेटा में यही मेन डिफरेंस है। और ऐसे ही आप अगर इसका पार्ट टू देखेंगे तो इसमें भी जो कंपनियों ने बॉन्ड खरीदे हैं उसमें भी आपको एक ये यूनिक मैचिंग कोड मिलेगा। तो अब आप इस यूनिक मैचिंग कोड को मिला के ये देख सकते हैं कि कौन सा बॉन्ड किस पार्टी द्वारा परचेज किया गया था और उस बॉन्ड को किस political party ने रिडीम किया है। तो आपको पता है, हमने पहले वाले video में आपको बताया था कि टॉप टेन कंपनीज कौन है जिन्होंने बॉन्ड परचेज किए हैं। तो उसमें सबसे नंबर वन पे था फ्यूचर गेमिंग, फिर Megha engineering, quick supply chain, Vedanta और हल्दिया एनर्जी। तो हम इन टॉप टेन में से टॉप फाइव का डेटा एनालाइज करेंगे कि इन्होंने किसको फंडिंग की है। और वहीं पे आपको बता दें कि political parties जो थी जिनको सबसे ज़्यादा फंड मिले, अभी जो रूलिंग में गवर्नमेंट है BJP, सबसे ज़्यादा उसको मिला। और सेकंड नंबर पर TMC है। ये काफ़ी चौंकाने वाला रहा है क्योंकि TMC अभी कहीं सिर्फ एक रीजनल पार्टी टाइप की ही है और वो वेस्ट बंगाल में ही पावर में है, फिर भी उनको सेकंड नंबर पे चंदा मिला है। वहीं पे तीसरे नंबर पर Congress है, फिर भारत राष्ट्र समिति है, देन बीजेडी है। और आगे आप देख सकते हैं लिस्ट में कौन-कौन है। अब हम लोग डेटा को एनालाइज कर देते हैं। तो सबसे टॉप पे जो कंपनी है future gaming and hotel services, जो सैंटियागो मार्टिन की कंपनी है और लॉटरी किंग के नाम से जाने जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा इसी के ऊपर संदेह था कि इन्होंने किसको चंदा दिया होगा। ऐसा माना, ऐसा मीडिया में खबरें आ रही थी कि इनके ऊपर ईडी की छापेमारी की गई थी, तो इन्होंने शायद BJP को चंदा दिया होगा सबसे ज़्यादा। बट इनका अगर आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा चंदा इन्होंने TMC को दिया है और इनका अमाउंट है 542 करोड़, सिर्फ TMC को ही दिया है इन्होंने अपने टोटल में से। वहीं पे फ्यूचर गेमिंग एंड सर्विसेज ने डीएमके को दिया है 503 करोड़।
और फिर वाई, उसके बाद तीसरे नंबर पर आती है वाईएसआर Congress, जिसको एक सौ चौवन करोड़ दिया है। फिर फोर्थ नंबर पे आती है BJP, जो अभी रूलिंग गवर्नमेंट है, इनको 100 करोड़ दिए हैं। और फिर आती है फिफ्थ नंबर पे Congress. अच्छा, इसमें आपको ये नाम देख के कई लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि इसमें president all India Congress committee लिखा हुआ है। तो ये क्योंकि Congress पार्टी की जितनी भी फंडिंग होती है वो प्रेसिडेंट Congress के, जो उनकी पार्टी है उसके प्रेसिडेंट के खाते में जाती है, ना कि पार्टी के खाते में। Congress का पार्टी का नाम इंडियन नेशनल Congress है, बट जो इन्होंने president all India Congress committee बनाया उसमें नाम ऑल इंडिया Congress कमेटी ही रखा है। इसमें कंफ्यूज नहीं होगा कि ये कंफ्यूज नहीं होना है कि ये इंडियन नेशनल Congress नहीं लिखा है, ऑल इंडिया Congress कमेटी लिखा है। अब जो सबसे उसके बाद जो सेकंड नंबर की कंपनी है मेघा इंजीनियरिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, उसने सबसे ज़्यादा फंडिंग दिया है BJP को, जो आ रहा है पाँच सौ चौरासी करोड़। और वहीं पे सेकंड नंबर पे दिया है भारत राष्ट्र समिति को 195 करोड़। और उसके बाद तीसरे नंबर पे डीएमके है 85 करोड़। फिर तीसरे नंबर की कंपनी थी quick supply chain private limited. ये काफ़ी चर्चा में रही है ये कंपनी। इस कंपनी पे काफ़ी मीडिया में आरोप लगते रहे हैं कि ये रिलायंस की सब्सिडरी है या रिलायंस से इसका कुछ ना कुछ लिंक है। बट रिलायंस कंपनी ने इससे सफाई दी है कि इससे हमारा कोई लिंक नहीं है और ये कंपनी से हमारा कोई लेना देना नहीं है। बट इसने सबसे ज़्यादा फंडिंग BJP को दिया है 375 करोड़। वहीं पे दूसरे नंबर पर इसने शिवसेना को दिया है 25 करोड़। और तीसरे नंबर पर नेशनलिस्ट Congress पार्टी महाराष्ट्र प्रदेश को दिया है 10 करोड़। फिर उसके बाद आ जाते हैं हल्दिया एनर्जी पर। इसने सबसे ज़्यादा फंडिंग दिया है TMC को। उसके बाद सेकंड नंबर पर BJP है। फिर वेदांता लिमिटेड जिसने BJP को दिया है 226 करोड़ और उसके बाद Congress को दिया है 104 करोड़। अब हम बात कर लेते हैं जो अभी रूलिंग में गवर्नमेंट है BJP, उनके टॉप टेन डोनर्स कौन-कौन हैं। तो सबसे नंबर वन पर है मेघा इंजीनियरिंग, पाँच सौ चौरासी करोड़ इन्होंने दिए हैं BJP को। उसके बाद quick chain quick supply chain private limited 375 crore. फिर है वेदांता 227 करोड़। फिर भारती कंपनीज है 236 करोड़। देन है मदन लाल 176 करोड़। फिर केवेंटर फूड पैक इंफ्रा है 145 करोड़। और उसके बाद है डीएलएफ कॉमर्शियल डेवलपर्स 130 करोड़। फिर है Birla carbon India private limited 105 crore. और उसके बाद future gaming and hotel services का नाम आता है जिसने 100 करोड़ दिए हैं। वहीं पे हल्दिया एनर्जी उसके बाद आता है इक्यासी करोड़ के साथ। इसके आगे का लिस्ट मैंने नहीं दिया क्योंकि लिस्ट काफ़ी लंबी है तो इतना सारा लिस्ट देना पॉसिबल नहीं है, बट आप लोग मेन मेन चीज़ें देख सकते हैं। अब उसके बाद बात कर लेते हैं कुछ इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा डोनेशन दिए हैं पार्टीज़ को। तो उसमें से इन किसने किसको दिया है वो देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहला नाम आता है लक्ष्मी निवास मित्तल का, जिन्होंने टोटल 35 करोड़ का डोनेशन किया है और 35 में से पूरा का पूरा इन्होंने BJP को दिया है। वहीं पे सेकंड नंबर पर है राहुल भाटिया, इन्होंने 20 करोड़ का टोटल डोनेशन किया, जिसमें से 16 करोड़ TMC को दिया है। फिर तीसरे नंबर पर आते हैं राजेश अग्रवाल, इन्होंने 20 करोड़ के टोटल डोनेशन किए, जिसमें से पूरा का पूरा इन्होंने 20 करोड़ 20 करोड़ Congress को ही दिए हैं। फिर इंदर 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 ठाकुरदास आते हैं, जिन्होंने 14 करोड़ और पूरा का पूरा BJP को दिया। लास्ट वाला नाम थोड़ा गड़बड़ हो गया है, ये हम लोग देख लेंगे, ये इसको इग्नोर कर दीजिएगा आप, क्योंकि ये रिपीट हो रहा है। एक्चुअली ये कोई और नाम है, डेटा में लेते टाइम मेरे से थोड़ा मिस हो गया है, बट कोई नहीं, हम चार कंपनियों को देख लेते, चार लोगों को देख लेते हैं सिर्फ, टॉप फोर को, फिफ्थ वाले को इग्नोर करिए। तो इसमें जो मैंने पूरा डेटा देखा उसमें सबसे ज़्यादा एक्चुअली इंडिविजुअल्स के फंड जो गए हैं वो BJP को गए हैं। तो आइए देख लेते हैं इसका कंक्लूजन क्या रहा है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो जो अभी तक डेटा आपको बताया है वो सब आपको समझ आया होगा, आपको एक बेसिक समझ आई होगी इलेक्टोरल बॉन्ड को लेके। तो इसमें मेन कंसर्न जो इंडस्ट्रीज और बिजनेसमैन का है कि वो लोग ये बोल रहे हैं कि उनकी आइडेंटिटी तो अभी कोर्ट ने आउट कर दी है, अब सबको पता चल गया है किसने किसको फंडिंग दिया है, कितना दिया है। तो अब ये उनको विक्टिमाइजेशन उनका हो सकता है। वो बोल रहे हैं कि अगर कोई पार्टी, मान लीजिए अभी उन्होंने BJP को फंडिंग दिया और BJP की सरकार है और मान लो सरकार चेंज होती है, Congress आ जाती है, तो वो उनसे रिवेंज लेने के लिए उनके ऊपर कार्रवाई कर सकती है, उनको परेशान कर सकती है। ये मेन कंसर्न बताया जा रहा है और सारे मतलब बिजनेसमैन और इंडस्ट्रीज इसको यही इसी चीज़ का डर सता रहा है कि उनका आगे क्या होगा। बट बहरहाल अभी supreme court ने जो डिसीजन लिया है उसके हिसाब से डेटा आउट हो गया है। तो हम लोग को, को तो सिर्फ इससे मतलब है कि क्या डेटा है और इससे आपका जो कंक्लूजन निकालना है आप निकालिए, और आप इस मुद्दे पे क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे अगले video में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।